हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका krishi kranti के इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CAU Imphal admission के बारे में, कैसे आप एमएससी और पीएचडी कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं इस सेशन में, कैसे आपको अप्लाई करना है, कितनी सीटें हैं, फॉर्म की फ़ीस क्या है और कौन से स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। वीडियो में हम सभी पॉइंट्स देखने वाले हैं, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें।
ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे इनवाइट किए जा रहे हैं कैंडिडेट से ऑल ओवर इंडिया। तो इंडिया के किसी भी राज्य में आप रहते हो, यहाँ पे आप एलिजिबल हैं, एडमिशन ले सकते हैं। हम बात कर लेते हैं सीट मैट्रिक्स की, कितने कैंपस हैं और किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें अवेलेबल हैं। तो मेन कैंपस इम्फाल मणिपुर में MSc Ag की टोटल 35 सीट्स हैं, MSc Horticulture की टोटल 9 सीट्स हैं। सभी ब्रांचेज में यहाँ पे MSc Ag में 5-5 सीटें हैं और MSc Horticulture में 3-3 सीटें अवेलेबल हैं। CPGS Barapani Meghalaya में देखें तो टोटल 43 सीट्स हैं MSc Ag के लिए। MBA Agri Business Management में टोटल 5 सीटें हैं। MBA in Agri Business में लास्ट ईयर केवल 3 स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया था और केवल उन्हीं का ही सिलेक्शन हुआ, क्योंकि बाकी स्टूडेंट्स ने अप्लाई ही नहीं किया। अगर आपने MBA का सोच रखा है तो यहाँ पे अप्लाई ज़रूर करें, सिलेक्शन के चांसेस यहाँ पे बढ़ जाते हैं। हमारा कॉलेज है पासीघाट अरुणाचल प्रदेश में, कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर, इसमें एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स की 2 सीटें। इसके अलावा college of horticulture and forestry Pasighat में टोटल 12 सीटें MSc Horticulture की और 6 सीटें MSc फॉरेस्ट्री की अवेलेबल हैं। रानीपुल सिक्किम में टोटल 15 सीटें हैं, सभी ब्रांचेस में 3-3 सीटें अवेलेबल हैं। कॉलेज ऑफ फिशरीज में टोटल 28 सीट्स हैं, सभी ब्रांचेज में 4-4 सीटें अवेलेबल हैं। College of veterinary science Aizawl Mizoram में टोटल 55 सीट्स हैं, सभी ब्रांचेज में यहाँ पे 4-4 सीट्स अवेलेबल हैं। कुछ ब्रांचेज में यहाँ पे 3 सीट्स भी अवेलेबल हैं। कम्युनिटी साइंस का कॉलेज तुरा मेघालय में सिचुएटेड है, टोटल यहाँ पे 4 सीट हैं, दोनों ही ब्रांचेज में 2-2 सीट्स अवेलेबल हैं। सी नेक्स्ट हम बात करते हैं कौन से स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल हैं। तो मिनिमम एज आपकी 19 इयर्स होनी चाहिए MSc Ag में एडमिशन के लिए। मैक्सिमम एज का कोई भी यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है। मिनिमम OGP आपकी 6.6 होनी चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए। इसके अलावा अगर आप अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी मिनिमम OGP 5.6 होनी चाहिए SC ST के लिए। हम बात कर लेते हैं MBA Agri Business में कितनी फ़ीस है। तो फ़ीस स्ट्रक्चर है 58,550 रुपीज़ और एग्री बिजनेस मैनेजमेंट में भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सेम है, 4 साल की आपने अगर बैचलर कर रखी है तो ही आप एलिजिबल हैं। 3 साल की डिग्री वाले स्टूडेंट्स MSc एग्रीकल्चर या फिर ABM किसी में भी एलिजिबल नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ICAR accreditation की। तो ऐसे स्टूडेंट्स जिनके कॉलेज या फिर प्रोग्राम में ICAR का एक्रेडिटेशन था वही इसमें एलिजिबल हैं। प्राइवेट कॉलेज ऐसे जो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड हैं लेकिन उन प्राइवेट कॉलेजेस में एक्रेडिटेशन नहीं है तो वो यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। कुल मिला के आपके प्रोग्राम में, आपके कॉलेज में डायरेक्टली ICAR का एक्रेडिटेशन होना चाहिए, ठीक है। मैंने एक वीडियो बनाया था ICAR का, जब एक नया पब्लिक नोटिस आया था उसमें कुछ चेंजेस किए गए थे, तो उसमें ये बताया गया था कि अगर आपके एडमिशन के टाइम पे या फिर 4 साल में किसी भी ड्यूरेशन पे या फिर आपके पासिंग ईयर में इन तीनों ही सिचुएशन में किसी भी एक सिचुएशन में अगर ICAR का एक्रेडिटेशन आपके कॉलेज में था तो आप ICAR काउंसलिंग में एलिजिबल हैं और CAU Imphal में वो सभी चीज़ें फॉलो होती हैं जो ICAR काउंसलिंग में फॉलो होती हैं। ठीक है, तो आपको टेंशन नहीं लेना है अगर आपके एडमिशन के टाइम पे ICAR का एक्रेडिटेशन था या फिर बीच में कभी एक्रेडिटेशन था या फिर पासिंग ईयर में एक्रेडिटेशन था, आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं और अप्लाई ज़रूर करें। ऐसे कॉलेज जिनका कभी एक्रेडिटेशन हुआ ही नहीं वो यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। लास्ट ईयर ज़रूर जिनके कॉलेज ने एसएसआर रिपोर्ट सबमिट कर दी थी उनको यहाँ पे एडमिशन मिल गया था। वो क्यों मिला था? क्योंकि ICAR ने अपनी काउंसलिंग में उन स्टूडेंट्स को अलाउ किया था। तो इस साल भी अगर ICAR काउंसलिंग में ये वाले स्टूडेंट्स अलाउ करेंगे ICAR वाले तो ही CAU Imphal में एडमिशन मिलेगा, अदरवाइज़ इनका कोई स्कोप नहीं बचता। लगता है कि एक्रेडिटेशन की प्रोसेस हमारे कॉलेज में चल रही है या फिर मिल सकती है, या फिर अगर आप पॉजिटिव होप रखते हैं एक्रेडिटेशन के लिए अपने कॉलेज से तो आप इसमें अप्लाई ज़रूर करें। बट एडमिशन किसको मिलेगा मैंने ये चीज़ कंफर्म कर दी है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं रिजर्वेशन की। तो रिजर्वेशन पंद्रह परसेंट एस सी का, साढ़े सात परसेंट एस टी का, सत्ताईस परसेंट ओ बी सी का, दस परसेंट आपके ई डब्ल्यू एस का, पाँच परसेंट पी डब्ल्यू डी का। एस सी कैटेगरी स्टूडेंट्स यहाँ पे ज़रूर अप्लाई करें क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में एस सी का पॉपुलेशन थोड़ा कम है, एस टी का ज़्यादा है, तो इनके चांसेस बढ़ जाते हैं एस सी कैटेगरी के यहाँ पे सिलेक्शन के। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो यहाँ पे प्योरली आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बेसिस पे ही सिलेक्शन होगा। ओ जी पी ए का कोई भी रोल नहीं है आपके सिलेक्शन में। पीजी प्रोग्राम्स के लिए आपका सेंटर है college of post graduate studies in agricultural science Barapani Meghalaya. केवल एक ही सेंटर है सभी पीजी प्रोग्राम्स के। बारापानी मेघालय पहुंचने के लिए गुवाहाटी तक का आपको ट्रेन का टिकट करना होता है, वहां से बस या कैब लेके आप बारापानी मेघालय जा सकते हैं। बात करते हैं डेट ऑफ एंट्रेंस एग्जामिनेशन, सोलह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को आपका एग्जामिनेशन है MSc एग्री प्रोग्राम्स का मॉर्निंग शिफ्ट में और आफ्टरनून शिफ्ट में है MSc Horticulture का। काउंसलिंग आपकी कब होगी? जस्ट दो दिन बाद आपकी काउंसलिंग है उन्नीस अक्टूबर। इन डेट्स की बात करें तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म बीस सितंबर से स्टार्ट हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है पाँच अक्टूबर। पाँच अक्टूबर तक ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। ग्यारह अक्टूबर को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा और इसके बाद आपकी जो एलिजिबल कैंडिडेट्स की लिस्ट है काउंसलिंग के लिए वो आपकी अठारह अक्टूबर को पब्लिश कर दी जाएगी। फॉर्म की फ़ीस कितनी है सर? तो फॉर्म की फ़ीस है आपकी जनरल ओबीसी डब्ल्यू एस की एक हज़ार रुपये, बाकी S C S T category के लिए पाँच सौ रुपये फॉर्म की फ़ीस रखी गई है। जब आप काउंसलिंग करवाने जाएंगे तो आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। एक बार आपने एडमिशन फ़ीस पे कर दी तो आपका रिफंड नहीं होगा। एडमिशन फ़ीस कितनी लगेगी? यहाँ पे लगभग लगभग एक सेमेस्टर की आपकी फ़ीस होती है नौ हज़ार पाँच सौ रुपये। ठीक है, MSc Ag में अगर आप एडमिशन लेंगे तो तीन हज़ार पर मंथ की आपको स्कॉलरशिप मिलती है। अगर आप बीच में MSc Ag छोड़ते हैं तो ये स्कॉलरशिप आपको यूनिवर्सिटी को रिटर्न करनी पड़ेगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं पीएचडी एडमिशन्स की। तो यहाँ पे college of agriculture Imphal Manipur में टोटल सात सीट्स हैं पीएचडी की। प्लांट ब्रीडिंग की दो सीटें, एग्रोनॉमी की आपकी केवल एक सीट है।
और एंटोमोलॉजी की एक सीट और सॉइल साइंस की दो सीट। मिज़ोरम में आपकी वेटनरी के लिए टोटल सत्रह सीटें हैं। सी पी जी एस बारापानी में टोटल आपकी सोलह सीटें हैं। सभी ब्रांचेज में दो दो सीटें हैं पीएचडी के लिए। फिशरीज़ में टोटल आपकी आठ सीटें हैं और रानीपुल सिक्किम में टोटल पीएचडी की छः सीटें अवेलेबल हैं। इसके अलावा जैसा रूल हमने देखा था पीजी के लिए, सेम रूल फॉलो होता है पीएचडी के लिए कि आपके कॉलेज और कोर्स में आईसीआर का एक्रेडिटेशन होना चाहिए। रिजर्वेशन का क्राइटेरिया सेम है। मोड ऑफ सिलेक्शन आपको एग्जामिनेशन देना पड़ेगा। सीपीजीएस बारापानी मेघालय में आपका सेंटर है। एग्जामिनेशन डेट देखें तो पंद्रह अक्टूबर का आपका एग्जामिनेशन है पीएचडी एग्री प्रोग्राम्स के लिए और अदर प्रोग्राम्स का आफ्टरनून शिफ्ट। उनकी फ़ीस देखें तो जनरल ओबीसी डब्ल्यूएस के लिए पंद्रह सौ रुपये और अदर कैटेगरीज के लिए सात सौ पचास रुपये फॉर्म की फ़ीस रखी गई है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए C A Imphal dot online slash admission slash public इस वेबसाइट पे आपको आ जाना है। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल रही है। कुछ ऐसा आपको इंटरफेस दिखेगा। से आपको सबसे पहले न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, अपना नाम, ईमेल एड्रेस, पासवर्ड बना लेना है। जैसे ही आपका आईडी बन जाए तो उसके बाद ईमेल आईडी और पासवर्ड की सहायता से यहाँ पे लॉगिन करके एप्लीकेशन फॉर्म आप फिल कर सकते हैं।
वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करें। वीडियो का हम एम रखते हैं 400 लाइक्स का। आशा करता हूँ आप बहुत जल्द कर देंगे। मिलता हूँ मैं आपको किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें krishi Kranti यूट्यूब चैनल। सचित आनंद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।